हाय एवरीवन, मैं अल्फिया नगरीवाला TATHAGAT IAS academy से। आज हम लोग MPPSC mains paper one part two का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक कवर करने जा रहे हैं। उसके हम मॉडल आंसर्स जो है वो डिस्कस करेंगे। ये टॉपिक कौन सा है? ये है मेजर इंडस्ट्रीज़ ऑफ एमपी। ठीक है, जब हम मेजर इंडस्ट्रीज़ ऑफ एमपी की बात करें तो पहले हम सिलेबस में देखते हैं कि क्या चीज़ें हैं, है ना। सिलेबस में मेजर इंडस्ट्रीज़ के आगे तीन पॉइंट दिए हैं। इंडस्ट्री के आगे पहला एग्रीकल्चर है ना, दूसरा फॉरेस्ट और फिर तीसरा दिया है मिनरल्स। ठीक है, तो ये तीन तरह की इंडस्ट्रीज़ के बारे में आपको paper one part two unit three geography में पूछा गया है। ठीक है, तो जब हम एग्रीकल्चर की बात करेंगे तो कौन सी इंडस्ट्रीज़ आ जाएगी जो एग्रीकल्चर बेस्ड है, है ना, जैसे कॉटन कॉटन बेस्ड इंडस्ट्रीज़ हो गया, जूट हो गया, है ना, शुगर इंडस्ट्रीज़ हो गई, शुगर केन और शुगर फैक्ट्रीज हो गई। ठीक है, जब हम फॉरेस्ट की बात करेंगे, है ना, तो फॉरेस्ट में कौन सी आ जाएगी, हम देखें तो कत्था आ जाएगी, है ना, टिम्बर आ जाएगा। ठीक है, तो ये सारे जो प्रोड्यूसेस है टिम्बर बेस्ड यहाँ पर हो रहे हैं, कत्था इंडस्ट्रीज है, लाख की इंडस्ट्री है ना, लाख कारखाना है हमारे यहाँ पर, दिया सलाई कारखाना है, तो ये सारी चीज़ें जो है आपके फॉरेस्ट बेस्ड आ जाएगी। और जब मिनरल्स की बात करेंगे तो हमने ऑलरेडी देख लिया है मिनरल्स बहुत डिटेल में, सीमेंट है ना, लाइमस्टोन, कोल, डायमंड, तो ये सारी चीज़ें जो है आपकी मिनरल्स बेस्ड इंडस्ट्रीज़ में आ जाएगी। इसके अलावा जो इंडस्ट्रियल पॉलिसीज़ है, जो डेवलपमेंट सेंटर्स है, क्लस्टर्स है, कहाँ कहाँ पर कॉम्प्लेक्स है industrial, food parks, food processing sectors, साथ ही साथ जो प्लानिंग कमीशन और फाइव ईयर प्लान्स चले आ रहे हैं वो भी इसी आपके टॉपिक में कवर होंगे। ठीक है, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं हम देखते हैं किस तरीके से उसके आंसर जो है वो हम कैसे देंगे। जैसे पहला आंसर आप यहाँ पर देख सकते हैं, है ना, name any three sugar mills of MP. MP की शुगर मिल्स के बारे में पूछा गया है। ठीक है, यानी कि एग्रीकल्चर बेस्ड इंडस्ट्री है ना, एग्रीकल्चर बेस्ड जो है आपको यहाँ पर पूछी गई है इंडस्ट्रीज। तो आपको तीन यहाँ पर मेंशन करनी है। जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर कौन सी हुई है, जावरा रतलाम 1934 में जो बनी है, बरलई सीहोर और डबरा शुगर मिल ग्वालियर। इसके अलावा मंदसौर में है, है ना, शुगर मिल जो है मंदसौर में है, और भी कई जगह पे है, सारंगपुर में है, बरलई में है। तो आपको जो भी तीन शुगर मिल्स के नाम याद है आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, शॉर्ट एंड सिंपल। ठीक है, एक क्वेश्चन ये भी आया हुआ है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन के बारे में आपको बताना है। तो स्पेशल इकोनॉमिक जोन क्या होता है? एक ऐसा एरिया होता है जहाँ पर इकोनॉमिक रेगुलेशंस कंट्री से हम कंपेयर करें, जब हम नेशन से स्टेट से कंपेयर करें तो अलग इकोनॉमिक रेगुलेशन होते हैं, अलग ट्रेड एंड बिजनेस लॉज होते हैं। क्यों होते हैं? ताकि जो आ, ये एरिया है इसको फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने में हेल्पिंग हेल्पफुल हो। इसी कारण से यहाँ पर जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है, लॉज है, वो अलग होते हैं, है ना। किस तरीके से किस तरीके से अलग होते हैं? जैसे यहाँ पर टैक्स इंटेंसिव इंसेंटिव्स दिए जाते हैं, है ना, फिस्कल इंसेंटिव्स दिए जाते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट अच्छे से यहाँ पर प्रॉपरली फॉलो किया जाता है, टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड होती है। तो ये सारे फीचर्स जो है स्पेशल इकोनॉमिक जोन में देखने को मिलते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट हो सके। जैसे कि पीथमपुर धार का यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है ना, तो आप भी जो है अपना एक एग्जाम्पल अगर आपको लगे तो आप दे सकते हैं, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन हम देखें, करेंसी नोट प्रिंटिंग प्रेस के बारे में यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। तो कहाँ पर है, आप पहले ये यहाँ पर लिखेंगे एस्टेब्लिश्ड कब हुआ है, 1975 में देवास में एस्टेब्लिश हुआ है। यहाँ पर क्या प्रिंट किया जाता है, five rupee notes, five and above five rupee notes, जो नोट्स है दस हो गया, बीस हो गया, पचास हो गया, तो ये सारे नोट्स जो है यहाँ पर प्रिंट किए जाते हैं। तो करेंसी प्रिंटिंग में प्रेस के बारे में आपसे पूछा गया है ना, तो इसी तरीके से अलग अलग जैसे पेपर मिल है उनके बारे में आपको पूछा जा सकता है। देन क्रिस्टल आईटी पार्क कहाँ पर है, इंदौर में है, 2004 में बना है, ठीक है, 2004 में फाउंड हुआ है, पब्लिक अनलिस्टेड कंपनी है, ठीक है। और इसे किसके द्वारा डेवलप किया गया है, औद्योगिक केंद्र विकास निगम के द्वारा, जो कि 1965 में बनी थी, उनके द्वारा डेवलप किया जा रहा है, ठीक है, किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट सेंटर्स। एमपी में कई सारे industrial development centres, around 26 industrial development centres हैं, ठीक है। लेकिन ये छः आप यहाँ पर नाम देख देख सकते हैं। छः क्यों? क्योंकि ये छः इनिशियल डेवलपमेंट के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने सिलेक्ट की है, इसीलिए छः का नाम यहाँ पर मेंशन है। जाहिर सी बात है आपको सारे नाम यहाँ पर याद नहीं रहेंगे एग्जाम में, ठीक है। तो आप ये इंपॉर्टेंट छः नाम जो है जिसको इनिशियली सिलेक्ट किया है डेवलपमेंट के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, ये छः नाम जो है आप बिल्कुल याद रखिएगा। कौन से है? पहला पीथमपुर धार है ना, पुरैना पन्ना, पीलूखेड़ी, राजगढ़, मनेरी, मांडला, मेघनगर, झाबुआ और मालनपुर भिंड, ठीक है। जब हम इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट सेंटर्स की बात कर रहे हैं तो एक और चीज़ यहाँ पर पूछी जा सकती है, फूड पार्क्स जो यहाँ पर डेवलप किए जा रहे हैं एमपी के अंदर, तो वो छः फूड पार्क्स के नाम भी जो है आपसे पूछे जा जा सकते हैं, साथ में कहाँ पर और प्रपोज्ड है वो भी आपसे पूछे जा सकते हैं, तो आप उसको भी अच्छे से याद कर लीजिए कहाँ पर है।
Next question, cement factories of MP, ठीक है, अब ये कौन सी हो गई, ये मिनरल्स बेस्ड हो गई, ठीक है। हमने पहले फॉरेस्ट बेस्ड देखी, अब ये मिनरल्स बेस्ड, ठीक है। कहाँ पर है सीमेंट फैक्ट्रीज? कई सारी जगह पे है, जैसे कि एक यहाँ पर दी है बानमोर फैक्ट्री, ये एमपी की पहली सीमेंट फैक्ट्री है जो 1922 में बनी गई थी, ठीक है, याद रखिएगा बानमोर फैक्ट्री। ऐसा भी पूछा जा सकता है कि एमपी की सबसे पहली सीमेंट फैक्ट्री कौन सी थी, तो याद रखना है आपको बानमोर मुरैना, ठीक है। दूसरी यहाँ पर सतना सीमेंट वर्क्स, ये उन्नीस सौ साठ में बनी, उनसाठ में बनी थी 1959 में, और अमझेरा सीमेंट फैक्ट्री धार। तो ये तीन चीज़ें जो है आपको याद रखनी है, तीन नाम एटलीस्ट हर इंडस्ट्रीज़ के आपको तीन से चार नाम जो है वो याद रखने हैं, ताकि आप एग्ज़ाम में लिख सके या कभी किसी फैक्ट्रीज़ के बारे में, सीमेंट फैक्ट्रीज़ के बारे में पूछा जाता है तो वहाँ पर आप मेंशन कर सके एज एन एग्जाम्पल, ठीक है। तो तीन से चार एग्जाम्पल आपको सबके याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें food processing industry of MP, पहली फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री एमपी की कौन सी थी, ठीक है। तो पहली जो थी वो बाबई होशंगाबाद में एस्टेब्लिश हुई है, ठीक है, याद रहेगा बाबई होशंगाबाद, ये क्वेश्चन पूछा गया है, है ना। तो आगे भी ऐसे क्वेश्चन फर्स्ट यूजुअली पूछा जाता जा सकता है कि कौन सी चीज़ में कौन सा फर्स्ट है, सीमेंट कौन सी पहली थी, शुगर मिल कौन सी पहली थी, तो ये क्वेश्चंस जो है पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें ज्योग्राफिकल इंडिकेशन किन किन चीज़ों को दिया गया है एमपी में, उसके बारे में लिखिए। तो आपको ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन क्या होता है और कौन सी कौन सी चीज़ों को मिला है। ये एक टॉपिक अलग से भी है पर इसमें भी पूछा जा सकता है, तो आप इसको अच्छे से याद कर लीजिए। मेटल वर्क दतिया, टीकमगढ़, रतलाम की सेव, झाबुआ का कड़कनाथ मुर्गा याद रखिएगा, बाग पेंटिंग्स धार, बाग बाग प्रिंट धार और महेश्वरी साड़ी महेश्वर खरगोन। तो ये जो इम्पोर्टेंट ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैक्स दिए हैं जिन चीज़ों को एमपी के अंदर, तो वो चीज़ें जो है आपको ध्यान रखनी है। तो इसी तरीके से थ्री मार्कर्स क्वेश्चन आपको हर जगह से पूछे जा सकते हैं। ऐसा भी पूछ सकते हैं कि कॉटन बेस्ड इंडस्ट्रीज़ कहाँ पर है, है ना। आ, इसके अलावा लाख बेस्ड इंडस्ट्री कहाँ पर है आपकी, दिया सलाई की कहाँ पर है, है ना, अम्ब्रेला फैक्ट्री कहाँ पर है, साइकिल फैक्ट्री अगर कोई है तो कहाँ पर है, ऐसे पूछे जा सकते हैं। या फिर इंडस्ट्रियल कॉरपोरेशन, फाइनेंस कॉरपोरेशंस, है ना, वस्त्र उद्योग, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड, इन कॉरपोरेशन से रिलेटेड आपको क्वेश्चन आ सकते हैं थ्री मार्कर्स में। तो ये सारी को आप जितने भी फैक्ट्स हैं उसको थरोली प्रिपेयर कीजिए, अच्छे से प्रिपेयर कीजिए, क्योंकि ये आपको एग्ज़ाम सिर्फ मेंस एग्ज़ाम में नहीं, प्रीलिम्स में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो प्रीलिम्स के लिए भी जो है आपको ये सारे फैक्ट्स जो है याद होने चाहिए, ठीक है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इलेवन मार्क फाइव मार्कर्स और इलेवन मार्कर्स क्वेश्चन के साथ। Till then take care.